नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, दिनांक 10 फरवरी 2023 से आपके जीवन में एक बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है और यह चमत्कार आपकी ज़िंदगी को पूरी तरह से बदल कर रख देगा। मित्रों, वीडियो बहुत खास होने वाली है, एक एक बात को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ऐसी वीडियो का निर्माण रोज रोज बिल्कुल भी नहीं होता है। आइए मित्रों, सबसे पहले अगर नजर डालें पंचांग पर तो 10 फरवरी को मित्रों शुक्रवार का वार है, साथ में फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की मित्रों पंचमी तिथि है और आप सभी को बता देते हैं कि उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है। वहीं अगर सूर्य की स्थिति देखें मित्रों तो सूर्य तो मकर राशि में विराजमान रहेगा, लेकिन दूसरी ओर चंद्रमा जो है मित्रों वह कन्या राशि में संचार करेगा। तो अब ऐसे में समस्त ग्रहों की चाल का एवं नक्षत्रों की चाल का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा मित्रों? व्यापार की दृष्टि से, नौकरी की दृष्टि से, पारिवारिक जीवन यापन के लिए, प्रेम संबंधों के लिए, साथ ही मित्रों विद्यार्थियों के साथ बेरोजगारों के लिए क्या समाचार है, क्या सावधानियां हैं और क्या खुशखबरियां हैं, समस्त बातें समस्त ग्रह गोचर की चाल के आधार पर हम आपको बताने वाले हैं। तो आइए मित्रों, अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना वीडियो की शुरुआत करते हैं गुरुजी के एक छोटे से अनमोल विचार से। उसके पहले आप सभी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। मित्रों, वीडियो के अंत में हम आपके लिए कुछ चमत्कारी उपाय एवं सिद्ध मंत्र भी लेकर आए हैं। तो मित्रों, आइए अब बात करते हैं एक अनमोल विचार की जो हमारे गुरुजी आपके लिए कहते हैं। मित्रों, गुरुजी कहते हैं कि जीवन में कर्म बड़े ही ध्यान से कीजिएगा, क्योंकि ना तो किसी की बद्दुआ खाली जाती है और ना ही किसी की दुआ खाली जाती है। इसलिए अपने जीवन में हमेशा लोगों की दुआएं कमाना मित्रों, क्योंकि पैसा हर कोई कमाता है, लेकिन जीवन में सफल वही हो पाता है जो लोगों की दुआएं कमाता है। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए बात करते हैं अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, आप जादुई उम्मीदों की दुनिया में हैं। आर्थिक दृष्टि से आपका समय जो है पूरी तरह से मिला जुला रहने वाला है। मित्रों, आपको धन लाभ तो हो सकता है, लेकिन इसके लिए आपको एक चीज़ है, वह एक कड़ी मेहनत करनी होगी, क्योंकि बिना मेहनत के आप कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाएंगे।
इसलिए मित्रों, कड़ी मेहनत करने की ज़रूरत होगी। घरेलू मामलों पर तुरंत ध्यान देने की आपको ज़रूरत है, क्योंकि घर के जो ज़रूरी मामले हैं इस वक्त यदि आपने उन पर ध्यान दे लिया तो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा और आपकी ओर से की गई लापरवाही थोड़ी सी महंगी साबित हो सकती है। अपने प्रिय की पुरानी बातों को माफ़ करके आप अपनी ज़िंदगी में सुधार ला सकते हैं मित्रों। और नौकरी पेशा से जो भी जातक जुड़े हुए हैं उन्हें बता देते हैं कि कार्य क्षेत्र में कुछ परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। आप ना चाहते हुए भी कोई गलत काम कर बैठेंगे या गलत कदम उठा बैठेंगे, जिसकी वजह से आपको अपने सीनियर्स की डांट सहनी पड़ सकती है। कारोबारियों के लिए अगर देखा जाए तो यह सामान्य रहने की उम्मीद है मित्रों। समय थोड़ा सा सामान्य रहेगा क्योंकि किसी प्रकार की कोई गड़बड़ी होने की आशंका बन रही है। सामाजिक और आर्थिक और धार्मिक समारोहों के लिए यह समय बेहतर है। क्या आपको लगता है कि शादी महज समझौते का नाम है? अगर हाँ, तो आप हकीकत में महसूस करेंगे और जानेंगे कि यह आपके जीवन की सबसे अच्छी घटना थी। मित्रों, रिश्ता जो होता है वो भी रिश्ता मामूली नहीं होता है। भगवान ने कहते हैं मित्रों कि जो शादी ब्याह का रिश्ता होता है यह भगवान ऊपर से ही बनाकर भेजता है। इसलिए अपने रिश्तों से बिल्कुल समझौता ना करें, उनसे प्रेम से बात करें, उन्हें सुलझाएं। सफ़ेद गाय को आटा व काली चींटियों को चीनी खिलाने से जीवन और पारिवारिक दोनों ही प्रकार के सुख आपको मिलेंगे। आप पूरी तरह से ऊर्जा से लबरेज होंगे। आप जो भी करेंगे आप उससे आधे वक्त में ही कर देंगे और जितना वक्त आप अक्सर लेते हैं भागीदारी वाले व्यवसाय और चालाकी भरी आर्थिक योजनाओं में इस वक्त बिल्कुल भी निवेश आपको नहीं करना है। बच्चे कोई दिल खुश करने वाली खबर ला सकते हैं और मोहब्बत का सफ़र प्यार मगर छोटा होगा। मोहब्बत का जो सफ़र रहेगा वह यादगार जीवन बना देगा और बड़े उद्योगपतियों के साथ साझेदारी का व्यवसाय इस वक्त फायदेमंद रहेगा और कार्य क्षेत्र में किसी काम में खराबी की वजह से आप थोड़ा सा परेशान रह सकते हैं और इस बारे में सोचकर अपना कीमती वक्त बर्बाद कर सकते हैं। मित्रों, जीवन साथी के साथ बहस एक बेहतरीन शाम गुजारेगी, लेकिन ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा बहस भी ना करें। खट्टी मीठी नोकझोंक हालांकि हर जीवन के लिए ज़रूरी होती है, लेकिन इतनी भी नहीं कि इसका ख्याल रिश्तों पर नकारात्मक तरीके से पड़े। मित्रों, ख्याली पुलाव पकाने में वक्त बिल्कुल भी ज़ाया ना करें और जीवन में जो आपको इस वक्त स्थिर दिखाई दे रहा है उस पर ध्यान दें। मित्रों, सार्थक कामों में लगाने के लिए अपनी ऊर्जा बचा कर रखिए और घर की छोटी छोटी चीज़ों पर आपका बहुत धन खराब हो सकता है, जिसकी वजह से आप मानसिक तनाव में भी आ सकते हैं। बच्चों की उनसे जुड़े मामलों में मदद करना आवश्यकता है, जिन मामलों में उन्हें कोई भी राह इस वक्त नहीं दिख रही है। आपको अपने प्रिय की याद सताती रहेगी और कार्य क्षेत्र में समझ सूझबूझ के उठाए गए आपके कदम फलदायी होंगे। इससे आपको समय पर योजनाएं पूरी करने में मदद मिलेगी, साथ ही नई परियोजनाएं शुरू करने के लिए सही समय है। यात्रा और भ्रमण वगैरह न सिर्फ आनंददायक सिद्ध होंगे बल्कि काफी शिक्षाप्रद भी रहेंगे और कोई व्यक्ति आपके जीवन साथी में काफी दिलचस्पी दिखा सकता है, लेकिन समय के आखिर तक आपको एहसास होगा कि इसमें कुछ गलत नहीं है। आर्थिक स्थिति को अच्छा रखने के लिए कांसे का दान करें, इससे बुध प्रसन्न रहता है और ऐसे काम करने के लिए बेहतरीन समय है जिन्हें करके आप खुद के बारे में अच्छा महसूस करते हैं, खुद के लिए आपको गर्व होता है। मित्रों, साथ ही बता देते हैं कि परिवार के किसी सदस्य के बीमार पड़ने की वजह से आपको आर्थिक परेशानी आ सकती है। हालांकि इस वक्त आपको धन से ज़्यादा उनकी सेहत की चिंता करनी चाहिए और अपने परिवार की भलाई के लिए मेहनत करें। आपके कामों के पीछे प्यार और लालच की दूरदृष्टि की भावना होनी चाहिए। मित्रों, कभी भी लालच ज़्यादा दूर रख कर ना करें। मित्रों, लालच एक ऐसा स्वभाव है जो जीवन में जहर घोल सकता है। आपके प्रिय का मूड बिल्कुल भी ठीक नहीं है, उनके मूड को ठीक करने का प्रयास करें, इसलिए सोच समझ कर कोई भी काम करे और किसी भी तरह की साझेदारी करने से पहले उसके बारे में अपनी अंदरूनी भावनाओं की बात जरूर सुने। पैसा, प्यार और परिवार से दूर होकर आप आनंद की तलाश में किसी आध्यात्मिक गुरु से मिलने जा सकते हैं और खर्चों को लेकर जीवन साथी से तनातनी इस वक्त संभव है। मित्रों, गणेश जी का कोई चित्र हमेशा अपने पास रखने से प्रेम संबंध बड़े ही मजबूत होंगे। अपने स्वास्थ्य को लेकर ज़्यादा चिंता ना करें, स्वास्थ्य बेहतर बना हुआ है क्योंकि इससे आपकी बीमारी मित्रों सही भी हो जाएगी। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन का कल्याण करने के लिए कारगर सिद्ध होंगे। मित्रों, यह उपाय बहुत ही चमत्कारी है, बड़े ही ध्यान से सुनिएगा। हमारे गुरुजी ने आप लोगों के लिए बनाए हैं। यदि मित्रों आपके जीवन में कोई समस्याएं चल रही है, समस्या कैसी भी है, घबराना नहीं है, बहुत बेहतरीन उपाय हम आपको बताने वाले हैं। क्या करना है, किसी भी गुरुवार के दिन आपको मित्रों माता लक्ष्मी की तस्वीर या मूर्ति के सामने पांच कौड़ियाँ स्थापित करनी है, जिन्हें लक्ष्मी कौड़ी कहते हैं। उसके बाद मित्रों आपको क्या करना है कि दीपक अगरबत्ती करके पूजा पाठ करके उन पांच कौड़ियों को उन स्थान से उठाकर लाल कपड़े में बांधना है और फिर चाहे वह पोटली ले जाकर आप अपने घर की तिजोरी में रखें या व्यवसाय वाले स्थान पर रखें। मित्रों, पैसों की कभी कोई कमी नहीं होगी और व्यापार में दिन दोगुनी और रात चौगुनी तरक्की होगी और परिवार भी खुशी से जीवन व्यतीत करेगा।
मित्रों, वही बता देते हैं कि शनिवार को कैक्टस के पौधे पे आधा कटोरी पानी देना घर से बाहर, यह राहु को मित्रों जो दुष्प्रभाव होते हैं उन्हें कम करता है और पैसों की प्राप्ति भी होती है। तो गुरुजी का यह उपाय और वीडियो में बताया गया रह राशिफल सटीक था। एक एक बात आपने सुनी, उसके लिए धन्यवाद मित्रों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वह जो स्क्रीन पर आपको लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा, वह पास में वह घंटे भी अवश्य ही दबा दीजिएगा। और मित्रों, दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मित्रों, मिलते हैं आपके साथ अगली राशिफल की वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल से आप सभी बने।